हेलो गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPAS 186 समय एवं तनाव प्रबंधन के चैप्टर नंबर जो आपका रहेगा सेकंड और चैप्टर नंबर सेकंड के वीडियो नंबर टू में आज हम इस पे चर्चा करेंगे। इससे पहले जो चैप्टर चैप्टर सेकंड या यूनिट जो आपकी सेकंड है समय प्रबंधन को समझना, इसका जो इसमें 2.2 था समय प्रबंधन अर्थ और महत्व, समय प्रबंधन और समय प्रबंधन का महत्व, इसका वीडियो मैंने बना दिया है। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जा कर के वहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये इसका, इस यूनिट का, इस चैप्टर का दूसरा वीडियो है और जिसमें हम किस पर चर्चा करेंगे, इसमें आज हमारा रहेगा 2.3 समय प्रबंधन करने के परिणाम और समय प्रबंधन के लाभ। और नेक्स्ट हम देखेंगे समय प्रबंधन के तकनीकी, नेक्स्ट फिर रहेगा समय प्रबंधन का कौशल, और 2.7 रहेगा कार्यस्थल पर समय प्रबंधन। ये सेकंड वीडियो में इसको चलिए हम स्टार्ट करते हैं और इसमें देखेंगे जिन जिन पॉइंटों के बारे में हमने यहाँ पर चर्चा किया है। तो सबसे पहले हम देखेंगे, यहाँ पर आ जाइएगा 2.3 में, यहाँ पर जब आएंगे आप 2.3 में इस व, इस इतना आप देखिए, ठीक है, इस पोर्शन को देखिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। देखिए 2.3 समय बर्बाद करने के परिणाम और समय प्रबंधन के लाभ। तो सबसे पहले हम देखते हैं समय बर्बाद करने का क्या परिणाम निकलता है और उसके समय प्रबंधन के लाभ क्या होंगे। समय की बर्बादी ना केवल समय का अनुपयुक्त उपयोग शामिल है बल्कि अपर्याप्त उपयोग भी शामिल होता है। यानी समय बर्बाद करने से ना केवल समय बर्बाद होता भैया, आपकी ज़िंदगी भी खराब हो सकती है, आपके जीवन के जो लक्ष्य हैं, जो टारगेट हैं, उन पर भी प्रभाव पड़ेगा। और अगर आप समय बर्बाद करते हैं तो उससे क्या होगा, आप में स्ट्रेस रहेगा, तनाव रहेगा, चिड़चिड़ापन रहेगा। क्योंकि क्या होगा, जब आप समय प्रबंधन नहीं करेंगे, समय जाया करेंगे और इससे क्या होगा, आप पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ेगा और आप में तनाव की स्थिति में आ सकते हैं, जो इसके काम उपयोग, अनुपयोग और गलत उपयोग की ओर इशारा करेगा। भैया इसका कम उपयोग, गलत उपयोग, यानी अगर आप समय प्रबंधन नहीं करेंगे तो इसके दुष्परिणाम आपको भोगने पड़ सकते हैं। इस संदर्भ में समय बर्बाद करने वाला क्या है, इसका कोई सटीक वस्तुनिष्ठ विश्लेषण नहीं हो सकता। यानी समय बर्बाद करने वाला कौन है, इसका कोई सटीक विश्लेषण तो नहीं हो सकता है। एक विशेष गतिविधि उदाहरण के जरिए के लिए नृत्य अभ्यास एक वैज्ञानिक के लिए समय बर्बाद करने वाला हो सकता है। यानी आप किसी भी काम को करने के लिए जिसमें वैज्ञानिकता नहीं है, उसमें भी वैज्ञानिकता सीखने के लिए आप समय बर्बाद करें। मान लीजिए कोई आपका ऐसा विषय है, ठीक है, जिसमें प्रैक्टिकल नहीं है, फिर भी आप उसमें प्रैक्टिकल के लिए विचार कर रहे हैं। या मान लीजिए ऐसा कोई चीज़ है जिस पर कोई तकनीकी ज्ञान नहीं चाहिए, मान लो कोई ऐसा काम है जिसमें आपको कोई विशेष कार्य की ज़रूरत नहीं, फिर भी आप फिजूल खर्ची के लिए उस चीज़ का यूज कर रहे हैं, तो क्या होगा, ये समय बर्बाद करने वाला, लेकिन एक नर्तक के लिए नहीं। देखो भैया, एक नर्तक के लिए क्या है, अभ्यास, अभ्यास। भैया अब आप डांस करने वाले हो, तुमको डांस करना है, अब डांस करने भी साइंटिफिक डांस देखोगे तो समय बर्बाद होगा, लेकिन नृत्य का कौशल सीखोगे तो आपके लिए समय बर्बादी नहीं होगी, ठीक है। एक समय बर्बाद करने वाली गतिविधि जो जानबूझकर थोपी गई अज्ञानता का वाहन की जाती है, बेकार हो सकती है। लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए नकारात्मक परिणाम हो सकते हैं। चूँकि समय सबसे कीमती संसाधन है, इसलिए व्यक्ति के साथ साथ संगठन को भी इसकी बर्बादी की भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है भैया। यानी समय बर्बाद करने से सिर्फ पर्सनल व्यक्ति को नुकसान नहीं होता है, व्यक्तिगत आप पर्सन को नुकसान नहीं होगा, बल्कि उस संगठन में अगर तुम किसी कंपनी के लिए, किसी तुम यूनिट के लिए, किसी कंपनी, किसी उत्पादक के लिए कहीं पर काम करते हो, किसी संस्थान के लिए, वहाँ पर भी अगर आप समय बर्बाद करोगे तो आपको तो नुकसान होगा, बल्कि उस कंपनी संस्थान उसको भी क्या होगा, नुकसान या उसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। जैसे वित्तीय संसाधन को बर्बाद करना, लक्ष्यों की प्राप्ति ना होना, परियोजना की लाभार्थियों में असंतोष, अनुशासन मर्यादा का कम होना। निष्कर्ष निकालने के लिए निम्नलिखित स्थितियों को माना जा सकता है। जब उत्पादकता सामान्य रूप से कम हो, जब किसी विशेष समय में होने वाला लाभ और अनुमान कम हो, जब संतुष्ट अल्प और अपेक्षा से कम हो, जब किसी परियोजना या प्रयास के परिणाम किसी व्यक्ति या संगठन के सद्भाव को नुकसान और संघर्ष या क्षति हो। यानी कहने का यहाँ पर ये मतलब है कि अगर आप समय का सदुपयोग नहीं करते हैं तो व्यक्तिगत रूप से तो आपको तो हानि होगी, कन्फर्म है, लेकिन आप जिस संस्थान के लिए, जिस कंपनी या किसी के लिए अगर आप कोई कार्य कर रहे हैं तो उसको भी हानि होगी, बराबर की हानि होगी। समय को बर्बाद करने वाले को समय खुद नहीं छोड़ता है, या आपने खुद नहीं सुन रखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पर देखिएगा समय बर्बाद करने के परिणाम क्या हैं, यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। देखिए, समय बर्बाद करने या समय का प्रभावी ढंग से प्रबंधन करने में विफल रहने के परिणाम निम्नलिखित हो सकते हैं। भैया जो समय बर्बाद करने का उसका परिणाम यही निकलेगा, यह समय को खराब करेगा। तो क्या होगा, सबसे पहले एक व्यक्ति समय की सीमा, सीमा चुका जाता है, इससे उत्पादकता प्रतिष्ठा प्रभावित हो सकती है। भैया अगर आप समय बर्बाद करोगे तो आपकी प्रतिष्ठा नहीं रचेगी, बल्कि आपकी उत्पादकता यानी आप अच्छे ढंग से कार्य भी नहीं कर पाओगे, जिस काम को कर रहे हो काम भी नहीं होगा, और आपकी कह सकते हो कि आपकी जो व्यक्तित्व है उसको भी कह सकते हो, या आप जो इस काम को कर रहे हो वो काम भी आप टारगेट भी नहीं फिक्स कर पाओगे, या समय बर्बाद करने से सारी आपको हानि होगी।
अपर्याप्त पेशेवर प्रतिष्ठित स्वास्थ्य और आजीविका प्रभावित हो सकती है। यानी आप जिस पेशे में हो, जैसे डॉक्टर है, डॉक्टर समय का प्रबंधन नहीं करेगा तो उसके पेशे को हानि पहुंचेगी। मान लीजिए आप शॉपकीपर हो, दुकानदार हो, आप समय प्रबंधन नहीं करोगे तो आपको तो हानि होगी, आपकी दुकान को भी घाटा हो सकता है, आजीविका प्रभावित हो सकती है। अब जैसे आप तुम बाल काटते हो, नाई हो, अब तुम समय प्रबंधन नहीं करोगे, दुकान पे सही टाइम से आओ जाओगे नहीं, दुकान चलेगी नहीं, तो तुम्हारी जो आजीविका है, जो तुम्हारे काम है, तुम्हारा घर बंद हो जाएगा भाई, चूल्हा जलना बंद हो जाएगा, क्योंकि तुम वहाँ पर कमाओगे धमाओगे नहीं तो घर कैसे चलेगा। यानी अगर तुम कहीं पर नौकरी चाकरी करते हो भैया, तो वहाँ पर समय प्रबंधन नहीं करोगे तो कंपनी वाला निकाल देगा। या दुकान पर्सनल अगर आपने खोल रखी है, वहाँ पर समय प्रबंधन का ना आने का ना जाने का कोई फिक्स नहीं, कस्टमर ही नहीं आएगा, तो आप कैसे कमाओगे, तो घर बीवी बच्चों को क्या खिलाओगे पिलाओगे, तो इससे क्या होगा, आपको आजीविका प्रभावित हो सकती है। यह उच्च स्तर के तनाव का कारण बनता है जो स्वास्थ्य नौकरी की प्रदर्शन को प्रभावित करता है। भैया अगर समय प्रबंधन नहीं होगा तो आपको तनाव रह सकता है, इससे आपके रिश्ते खराब हो गए। मान लीजिए घर में अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा टेंशन में रहता है तो किसी से सही से बात भी नहीं करेगा, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा करेगा, लड़ाई करेगा, इससे हमारे रिश्ते भी प्रभावित हो सकते हैं। अगर आप कहीं पर नौकरी चाकरी करोगे, वहाँ पर आपका समय प्रबंधन होता नहीं है, वहाँ पर जहाँ आपके कलीग्स होंगे उन पर भी तुम गुस्सा करोगे, घर पे भी अपने बच्चों से लड़ाई झगड़ा करोगे। यानी समय प्रबंधन ना करने के रिश्तों में भी तनाव हो सकता है, घर परिवार का माहौल खराब हो सकता है, ये सारी चीजें हो सकती है। अगला देखेंगे अकुशल कार्य प्रवाहक जो सामान्य और उत्पादक को प्रभावित करता है। यानी अगर समय प्रबंधन नहीं करोगे आप, तुम कोई प्रोडक्ट बना रहे हो, प्रोडक्ट ही गलत बना दोगे, हड़बड़ी में गड़बड़ी कर दोगे। कहने का यहाँ पर मतलब है कि अगर हम ठीक है समय प्रबंधन नहीं करेंगे तो अकुशल कार्य प्रवाह हो जाएगा, काम सही ढंग से नहीं होगा। जैसे मैंने बताया था पहले वीडियो में, भैया साबुन बनाया जा रहा है, तीस सेकंड में बन रहा है। अब तुम साबुन बना, तुम्हें साबुन तुम बना नहीं पा रहे हो तीस सेकंड में, फिर गलत भी कर दोगे जल्दबाजी में। मान लो कि तुम्हारा कोई सीनियर आ गया, तुम तीस सेकंड में बना नहीं पाते हो, हड़बड़ी में गड़बड़ी कर दोगे, साबुन का खराब हो जाएगा या उसमें कुछ मटेरियल या उसमें कोई न कोई फॉल्ट आ जाएगा। यानी कहना अकुशल काम हुआ। काम के परिणाम की गुणवत्ता में खराबी जिससे उत्पादन, यानी आप किसी काम को कर रहे हैं, अगर आप समय प्रबंध ढंग से नहीं करोगे तो जो प्रोडक्ट बना रहे हो, जो उत्पाद साबुन बना रहे हो, बिस्किट बना रहे हो, नमकीन बना रहे हो, अगर समय प्रबंधन नहीं होगा तो आपका प्रोडक्ट खराब हो जाएगा, तो यानी कस्टमर सेटिस्फाई नहीं होगा, आपका कोई खरीदेगा नहीं, इससे उत्पादक उत्पादन प्रभावित होगा, आपके सामान ही नहीं बिकेगा। अगर कोई खराब खराब सामान बनाएगा, देखो समय प्रबंधन ना करने का परिणाम कहाँ तक पहुँच रहा है, यानी आपने समय प्रबंधन सही ढंग से नहीं किया, टाइम को मैनेज नहीं किया, तो आपकी उत्पादकता, यानी जो कंपनी में तुम भैया प्रोडक्शन कर रहे हो, प्रोडक्शन वहाँ खराब हो जाएगा ना। कहने का मतलब ये है कि तुम जो काम बना रहे हो, अब सिंपल सी बात है कि जैसे आप पढ़ाई नहीं करोगे, एग्जाम आ जाएगा तो क्या होगा, आपका उत्पादन प्रभावित यानी रिजल्ट खराब हो जाएगा। कहने का मतलब है अगर अगर एग्जाम आने वाला है, एग्जाम हो रहा है, ठीक है, तो अगर तुम पढ़ के नहीं जाओगे तो तुम्हारा रिजल्ट खराब ही आएगा। कहने का मतलब ये है, देखिए, ठीक है, परिवार के साथ कम गुणवत्ता वाला समय बिताने से रिश्ते और बच्चों का समय बिताने, अगर देखो टाइम मैनेज नहीं करोगे तो बच्चों को समय नहीं दे पाओगे, अपने घर वालों को समय नहीं दे पाओगे, तो ऐसे समय में क्या होगा, आपके घर के माहौल अच्छा नहीं रहेगा। अगर तुम घर पे समय नहीं दोगे, अपनी बीवी बच्चों को समय नहीं दोगे, तो तुम्हारी बीवी भाग जाएगी, बच्चे तुमसे सही ढंग से बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर तुम अपनी फैमिली को टाइम नहीं दोगे तो तुम्हारी जो घरवाली है जिससे तुम ब्याह करके लाए हो वो भाग जाएगी भैया, सिंपल सी बात है। कहने का मतलब है अगर तुम टाइम नहीं दे पाओगे, अगर तुम नौकरी चाकरी करते हो तो वहाँ भी ना तुम्हारा टाइम मैनेज नहीं हो रहा, घर पर भी चिड़चिड़े हो गए हो, लड़ाई झगड़ा करते हो, समय मैनेज नहीं होता, घरवाली बेचारी परेशान हो जाएगी, तुमको छोड़ करके तलाक वलाक दे के चली जाएगी, फिर तुम टेंशन में बनोगे। यानी समय प्रबंधन ना करने का इतना बड़ा दुष्परिणाम भोगना पड़ सकता है, आप समझ सकते हैं, ठीक है। यानी समय बर्बाद करने का यह रिजल्ट निकलेगा, घरवाली भाग जाएगी, पेशेंट बन जाओगे, मरीज बन सकते हो, तुम्हें डिप्रेशन के शिकार तक हो सकते हो, उत्पादकता खराब हो सकती है, रिश्तेदार आपके सही ढंग से नहीं रहेंगे। अरे रिश्तेदार से तुम सही ढंग से बात नहीं करोगे, रिश्ते नाते बिगड़ जाएंगे, माँ बाप के साथ भी आपके संबंध खराब हो सकते हैं। समय प्रबंधन ना करने का इतना बड़ा दुष्परिणाम आपको भोगना पड़ सकता है। समय बर्बाद करने के परिणामों के बारे में स्पष्ट समझ के बाद हम इस खंड में अब हम समय प्रबंधन के लाभों की चर्चा करेंगे। भैया समय बर्बाद करने का ये दुष्परिणाम देखा, अब समय को प्रबंधन करेगा तो उसका बेनिफिट क्या होगा, लाभ हम देखेंगे, ठीक है। तो आप देखिएगा लाभों के बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा नेक्स्ट आ गया हमारा, इस पोर्शन को देखिए, ठीक है, इसको देखिए सबसे पहले, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पर देखिए समय प्रबंधन के निम्नलिखित लाभ हैं। पहले क्या, समय की पाबंदी और अनुशासन की आदत विकसित करता है। भैया अगर तुम समय प्रबंधन करोगे तो तुम में एक अनुशासन बना रहेगा, ठीक है। देखो क्या है, एक व्यक्ति समय का विवेकीपूर्ण उपयोग करना सिखाता है, वह एक कार्यसूची तैयार करता है और महत्वपूर्ण कार्यों को लिखता है, उसे विशिष्ट सारणी के अनुसार बनाएगा, दिन की कार्यों को प्राथमिकता के अनुसार पूरा करेगा। एक व्यक्ति कर्मचारी निर्धारित समय के भीतर कार्य को पूरा करने पर ध्यान केंद्रित करने के लिए एक स्पष्ट दिशा निर्देश प्रदान करता है, जो समय की पाबंदी और अनुशासन की आदत को विकसित करेगा। मान लो तुम कोई काम करते हो तो उसके लिए टाइम टेबल बनाओगे, किस काम को कितना समय देना है, कौन सा काम पहले करना है। अगर इसका तुम टाइम टेबल पूरा मैनेज करके चलोगे तो आप पाबंद रहोगे, समय के पाबंद रहोगे और समय पर हर आपका काम होगा, अनुशासन बना रहेगा, डिसिप्लिन बना रहेगा, यानी आप अनुशासन, अनुशासित व्यक्ति रहेंगे, डिसिप्लिन पर्सन बन जाओगे अगर आप समय प्रबंधन और टाइम मैनेजमेंट करके चलोगे। दूसरा, आत्मविश्वास पैदा करता है और व्यक्ति का मनोबल बढ़ेगा। अगर आपके काम समय पर हो जाएंगे तो आपका आत्मविश्वास बढ़ाएगा। सिंपल सी बात है, तुमको कल परीक्षा देने जाना है, एग्जाम देने जाना है इसी पेपर का, अगर तुमने पढ़ाई कर रखी है तो तुम्हारा आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा, तुम्हें आत्मविश्वास बहुत हाई रहेगा, तुम परीक्षा देने जाओगे तुम्हें किसी प्रकार की टेंशन नहीं होगी। बाकी लोग चिंता में किताबें खोल खोल करके पढ़ रहे होंगे, कुछ समझ में नहीं आएगा। कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब भैया ये है कि आत्मविश्वास बढ़ेगा, आप में उत्साह रहेगा। अगर आप टाइम मैनेज करके चलोगे तो आप में उत्साह रहेगा, आप उत्साहवर्धन रहेंगे, खुश रहेंगे, ठीक है। और दूसरा, व्यक्ति का मनोबल बढ़ेगा आपका भी। देखो, अगर आप परीक्षा में अच्छी तैयारी करके जाते हो ना, तो सिर्फ ये नहीं आपका रिजल्ट अच्छा आएगा, आपका व्यक्तिगत तौर से आप पूरे एग्जाम में ना तो आप डिप्रेशन का शिकार रहेंगे, बल्कि आपका एग्जाम खुशी-खुशी निकल जाएगा, ना कोई टेंशन रहेगा, ना कोई, ना तो रिजल्ट की चिंता रहेगी। कहने का मतलब ये है। आगे देखिएगा, महत्वपूर्ण कार्यों को प्राथमिकता देने के लिए प्रोत्साहित करेगा। अगला क्या होगा भैया, समय प्रबंधन का लाभ क्या होगा कि आपके जो महत्वपूर्ण कार्य हैं, जैसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है अब आपके लिए, आपके लिए तो परीक्षा सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है ना, क्योंकि इस पढ़ाई इसीलिए की जा रही है ना, इसीलिए जैसे हम इस वीडियो को बना रहे हैं और आप इस वीडियो को देख रहे हो, जैसे आप मान लो तुम इस वीडियो आप देख रहे हैं, अब इस वीडियो को इसलिए देखा जा रहा है, इस वीडियो को हम इसलिए देख रहे हैं क्योंकि क्या होगा, क्योंकि परीक्षा बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हमें कामों को प्राथमिकता के अनुसार, भैया फलाना काम जरूरी है इसको पहले करना है, दूसरा काम बाद में है, तो जो काम जरूरी है उसको हम पहले करेंगे। यानी हमें ये लाभ मिलेगा कि हम जब समय प्रबंधन करेंगे तो हम कार्य कैसे प्राथमिकता के अनुसार करेंगे, जो ज़्यादा जरूरी होगा वो पहले करेंगे, जो कम जरूरी होगा उस कार्य को हम बाद में करेंगे। यानी इससे हम पूरा हमारा क्या होगा, टाइम का पूरा मैनेजमेंट चलेगा। नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट हमारा क्या रहेगा, संगठनात्मक कौशल विकास होगा। आपके संगठन का कौशल बढ़ेगा। अगर आप कहीं पर कंपनी के रूप में, कहीं किसी कंपनी में टीम वर्क के रूप में अगर काम करते हैं तो क्या है, आपका संगठन बढ़ेगा, कौशल बढ़ेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप ग्रुप स्टडी करते हो, आप लोग डेली टाइम मैनेज करके ग्रुप स्टडी कर रहे बच्चे करते हैं, बहुत जगह पर करते हैं। आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो, किसी संगठन के रूप में काम करोगे, अगर वहां पर सभी लोग समय प्रबंधन करेंगे तो क्या होगा, आप में कौशल विकसित होगा, ठीक है। यानी संगठन मजबूत बनेगा, संगठन का उत्साह वर्धन होगा। इससे भी क्या होगा, आपको लाभ पहुंचेगा, बहुत हद तक आप ज़्यादा बेटर फील करेंगे। क्या होगा कि संगठनात्मक विकास विकसित होगा, यानी संगठन के रूप में, यानी एक टीम वर्क के रूप में आप बेहतर काम कर पाएंगे, एक संगठन को कुशलतापूर्वक आप चला पाएंगे या संगठन में आप बेहतर रिजल्ट दे पाएंगे। ये समय प्रबंधन करने के लाभ हो सकता है आपको अगर आप किसी कहीं पर किसी कंपनी में टीम वर्क के रूप में काम करते हैं या किसी कंपनी फर्म में आप वहाँ पर टीम लीडर हो या आप मान लीजिए वहाँ पर मैनेजर वैनेजर की पोस्ट पर लगे हो भैया, तो आप संगठन में बेहतर भूमिका निभा पाओगे। ये समय प्रबंधन के क्या कर सकते, ये इसके बेनिफिट आप ले सकते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, समय प्रबंधन की तकनीक क्या है, ठीक है। यहाँ पर हम क्या देखेंगे सबसे पहले भैया, यहाँ पर देखो समय प्रबंधन की तकनीक, तकनीक यानी टेक्निक क्या है, टेक्नोलॉजी क्या है, इस कैसे करेंगे समय प्रबंधन बताइए इसको, ठीक है। देखो प्रभावी समय प्रबंधन के निम्नलिखित तकनीकों पर आधारित होता है, यानी समय प्रबंधन निम्नलिखित यानी इन तकनीकों पर ही आधारित होगा। पहला क्या है, स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित करें, यानी समय प्रबंधन करने के लिए भैया सबसे पहले स्मार्ट से लक्ष्य निर्धारित करो कि हमें BPAS 186 में 50 में से 45, 40, 42 जितना है आप सबसे पहले लक्ष्य निर्धारित करें, यानी समय प्रबंधन से पहले हमें अपने लक्ष्य को निर्धारित करना होगा। दूसरा, खाली और, अ, समय और संसाधन का सर्वोत्तम उपयोग की, यानी हमें संसाधन का क्या करना पड़ेगा, समय और संसाधनों का अच्छी तरीके से उपयोग करने की योजना बनानी पड़ेगी। यानी हमारे पास क्या है, जो समय है और जो संसाधन है उसका हमें कैसे उपयोग करना है, इसकी योजना बनानी पड़ेगी। नेक्स्ट रहेगा अपने और टीम के सदस्यों के लिए यथार्थ, यथार्थवादी और पर्याप्त योग्य लक्ष्य निर्धारित करने, यानी अपने लिए और टीम के जो आप में अगर सदस्य काम करते हैं उनके लिए रियल में जो लक्ष्य हैं उन्हें निर्धारित करने से लाभ होगा। आवश्यकता और महत्वपूर्ण कार्यों के बीच अंतर स्पष्ट के आधार पर कार्यसूची को बना के प्राथमिकता, यानी आवश्यकता के अनुसार, यानी जो काम ज़्यादा जरूरी है उसके अनुसार आप सूची बनाएँ और उस सूची में प्राथमिकता के अनुसार आप कार्य को आपको काम करना चाहिए। प्राथमिकता के आधार पर एक कार्यसूची तैयार करनी चाहिए, यानी जो ज़्यादा जरूरी है उस काम को पहले करें। इसके लिए प्राथमिकताओं की एक सूची बना ले भैया कि हमें एक दो काम पहले करना है, एक काम बाद में करना है, कौन सा काम पहले करना है, कौन सा काम बाद में करना है, इसके लिए हमें सूची यानी एक सारणी बना लेनी है, टेबल बना लेनी है, ठीक है। आगे देखिएगा, निर्धारित समय सीमा के भीतर कार्य को पूरा करना सुनिश्चित करने के लिए 80-20 सिद्धांत का पालन करें, यानी क्या करें कि समय पर कार्य आपका पूरा हो, इसके लिए 80-20 का जो सिद्धांत है उसका पालन करें। यानी समय को जो आप आपने निर्धारित कर रखा, बीच बीच में उसका ऑडिट करते रहें, उसका निरीक्षण भी करते रहना चाहिए।
प्रदर्शन में इष्टगत उत्कर्षण प्राप्त करने के लिए केंद्रित हैं, यानी आप जो कार्य कर रहे हैं उसमें बेहतर लक्ष्य प्राप्त करने के लिए आपको हमेशा क्या उस पर ध्यान केंद्रित करना जरूरी है। कार्य समा-, समाप्त करें, अपने आप या अपने टीम के सदस्यों पर अधिक बोझा ना डालें, जब तक प्रदर्शन करें तब तक वह पूरा ना हो, यानी अतिरिक्त कार्य ना दें, ठीक है। यानी कोई भी अगर काम हो रहा, अगर टीम वर्क के रूप में अगर काम करो भैया, किसी को ज़्यादा काम मत दो, किसी को काम मत दो, जितना जरूरी है, जो जितना काम कर सकता है उसी के अनुसार आप कार्य उनको दीजिए। दृढ़ और स्वप्रबंधन क्या होता है, देखिए नियोजन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अनुशासित, संगठित और समय पाबंद रहे। यानी भैया अगर तुमको लक्ष्य समय पर प्राप्त करना है, अपना काम समय पर समाप्त करना है, तो आपको दृढ़तापूर्वक, ठीक है, एक टारगेट के साथ आपको सही समय पर सभी कार्यों को समाप्त करना पड़ेगा। इसके लिए समय के पाबंद बना रहेगा, टाइम पर काम, काम सम-, समय पर आपका जो काम है वह खत्म हो, इसके लिए पाबंद रहना पड़ेगा। समय का सर्वाधिक तर्कसंगत उपयोग करने के लिए प्रेरक और सकारात्मक कार्य संस्कृति को प्रोत्साहन, यानी समय का तक, सर्वाधिक या संगत ढंग से आप उसका उपयोग करें, इसके लिए सकारात्मक कार्य करना पड़ेगा, यानी उत्साहवर्धन करना पड़ेगा। सुव्यवस्थित प्रणाली को अपनाना, समय समय पर इसकी जांच करना, जब आवश्यक हो सुधार करना, यानी समय समय पर जैसे आपका कोई काम कर चल रहा है तो समय समय पर उसकी जांच करना चाहिए। जहां पर कोई समस्या आ रही है उस समस्या का समाधान हमें तुरंत कर लेना चाहिए। यानी आपने अगर कोई टारगेट फिक्स कर रखा है तो जब आप उसको बीच-बीच में चेक कीजिए, अगर कहीं पर कोई समस्या है या स-, ये लग रहा हो कि समय पर काम पूरा नहीं होगा तो उसको जल्दी काम पूरा हो, इसके लिए आपको अनुचित लाभ या उचित कदम उठाना आपके लिए आवश्यक हो जाएगा। टीम के सदस्यों की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए जिम्मेदारी सौंपे, निगरानी करें, यानी टीम के जो आपके सदस्य हैं उनको आपको जिम्मेदारी देनी पड़ेगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी दें कि भैया फलाने को ये काम करना है, फलाने को करना है, दूसरे को करना है, मनोज को ये करना है, सनोज को ये करना है, राकेश को ये करना, महेश को ये करना, यानी सबको अलग-अलग कार्य सौंपे और समय-समय पर जांच भी करो कि फलाने को काम दे दिया, वो काम कर रहा है कि कहीं जाके सो तो नहीं गया है, इधर उधर घूम तो नहीं रहा है। तो बीच-बीच में उनका निरीक्षण भी करना भैया बहुत जरूरी है। अगला, अधीनस्थों को का समय प्रबंधन करें, उनकी क्षमता के अनुसार काम सौंपे, गतिविधियों की निगरानी करें। यानी अधीनस्थ का मतलब होता है जो आपके बराबर के कर्मचारी हैं उनको भी आप कार्य सौंपे, उनकी भी समय समय पर निगरानी करें। ये नहीं तुमसे छोटा कर्मचारी हो तो उस पर तो चढ़ बैठते हो, उसको ज़्यादा काम सौंप दे रहे हो, जो तुम्हारे बराबर के सहकर्मी है, जो पद पोस्ट वाले हैं उनको काम ही नहीं देते हो, ऐसा नहीं करना है। सबको उनकी क्षमता के अनुसार काम देना है, ना किसी को कम देना है ना किसी को ज़्यादा देना है, और सबकी समय समय पर जांच करनी है, उसकी निगरानी करनी पड़ेगी।
ठीक है, समय समय पर उन्हें सलाह भी दें। अगर कोई काम करने में रुकावट आ रही तो उनको सलाह भी दो, भैया ऐसे करोगे तो जल्दी हो जाएगा, ऐसे बताओ उनको। ठीक है, समय की गणना को बढ़ावा देना, यानी जब समय टाइम फिक्स कर दिया है तो बीच बीच में उसकी गणना भी करते रहो कि इतना समय में इतना काम होना चाहिए, इतने समय में इतना काम हो जाना चाहिए, यानी उसको देखते भी रहिए। ठीक है, उपयुक्त तकनीकों के बारे में अधिक जानकारी के लिए समय प्रबंधन दृष्टिकोण और तकनीक शीर्ष वाली इसको देखेंगे। ठीक है, यानी समय प्रबंधन तकनीक, यानी इनके जरिए इन जितनी भी चीज़ें, जितने भी पॉइंट अभी हमने चर्चा किया है, इनके जरिए हम क्या कर सकते हैं, अपना समय प्रबंधन कर सकते हैं। ठीक है, अब रहेगा हमारा समय प्रबंधन कौशल। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पर देखो भाई, ठीक है, यहाँ पर देखो समय प्रबंधन कौशल क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए समय प्रबंधन कौशल क्या है। इस खंड में हम समय प्रबंधन के महत्वपूर्ण कौशल पर ध्यान केंद्रित करेंगे, जिससे व्यक्ति को समय का सर्वोत्तम उपयोग करने में सहायता मिलेगी। यानी इस पूरे चैप्टर में हम इस चीज़ का अध्ययन कर रहे हैं कि व्यक्ति समय को प्रबंधन कैसे करे जिससे उसको ज़्यादातर अधिक से अधिक सहायता मिले। यह सुनिश्चित किया जा सकता है कि समय निर्धारित की सीमा के भीतर ही कार्य को सफलता, यानी सम, किसी भी काम को पूरा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, समय निर्धारित करना पड़ेगा ताकि काम सफलतापूर्वक टाइम से पूरा हो जाए। एक कौशल निम्न प्रकार के होंगे, यानी समय प्रबंधन करने के कौशल कौन-कौन से हैं जो कि क्या है कह सकते हो, निम्नलिखित हैं। समय प्रबंधन के कौशल क्या हैं, ये सभी क्या हैं भैया, समय प्रबंधन के कौशल हैं। ठीक है, यहाँ पर हम देखेंगे समय प्रबंधन के कौशल कौन-कौन से हैं। पहला क्या है, कम स्थल और निजी जीवन हमेशा व्यवस्थित रहे, यानी कार्यस्थल, ठीक है, काम जहाँ पर आप काम करें वह और आपका निजी जीवन हमेशा बेहतर रहे, ये बेहतर होना चाहिए, समय प्रबंधन तभी हो पाएगा। ठीक है, स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित करना सीखें, यानी समय प्रबंधन जब भी आप करें तो आप स्मार्ट तरीके से अपने लक्ष्यों को निर्धारित करें, बहुत सोच विचार करके लक्ष्यों को डिसाइड कीजिए। कार्य सूची में निर्धारित महत्वपूर्ण कार्यों को प्राथमिकता, यानी जो आप कार्य सूची बनाएं उसमें जो महत्वपूर्ण कार्य हैं उनको सबसे पहले करें। ठीक है, योजनाकारों, आयोजकों, दैनिकी जैसे गूगल ऐप उपयोग की आदत विकसित करें, यानी कोई काम करने के लिए आप टेबल बनाएं, चार्ट बनाएं, लिखें, पढ़ें, कागजी काम करें, गूगल मैप, यानी सभी प्रकार की जो आप मदद ले सकते हैं, इंटरनेट की मदद ले सकते हैं, आप जिस भी डिवाइस की मदद लेना चाहिए, उन सभी चीज़ों को हमें मदद लेना चाहिए। कंप्यूटर, फ़ोन, कैलेंडर, इस सब के जरिए हम अपने समय प्रबंधन को बेहतर बना सकते हैं। काम का स्वामित्व लें और कार्यस्थल पर जिम्मे, यानी काम की जिम्मेदारी लें और जहाँ पर काम हो रहा वहाँ पर रहें, नहीं वहाँ से छोड़ करके चले जाइए, वहाँ पर रहिए। बच ब, बचना सीखें रुकावटें, गड़बड़ी और बाधाओं और अवरोधों को नियंत्रण, यानी वहाँ पर कार्यस्थल पर रहें जहाँ काम हो रहा है और कार्य की निगरानी करें, वहाँ पर कोई रुकावट, बाधा या कोई प्रॉब्लम आ रही तो उसका समय पर समाधान करने चाहिए, ठीक है। गलतियों को स्वीकार करना सीखे, उन समस्याओं और बाधाओं और विसंगतियों की पहचान, यानी अगर कोई गलती हो रही तो उसको माने और उस गलती को ठीक करें। कोई समस्या, बाधा, विसंगति हो तो उसको जल्दी से डिफाइन कर लें। मान लो कि कोई काम हो रहा है तो वहाँ पर अगर कोई रुकावट आ रही है तो किस कारण से उसमें प्रॉब्लम आई, उसको जल्दी से आपको डिफाइन करना पड़ेगा या जाँच करनी पड़ेगी। जो प्रदर्शन के दौरान उत-, उत्पन्न होती है उन प्रासंगिक उपयोगियों और तकनीकियों का पता लगाएँ जिन्होंने प्रदर्शन व क्षमता के लिए प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए आवश्यक हैं, यानी बेहतर ढंग से कार्य कर सकें। निर्धारित कार्यों के लिए निर्धारित अवधि को पूरा करने के लिए नई तकनीक, यानी निर-, सा-, काम समय पर हो इसके लिए नई नई तकनीक और नई नई टेक्नोलॉजी। भाई आप अगर आपने कोई लक्ष्य निर्धारित किया है तो आपका काम सही समय पर हो, इसके लिए आप तकनीक यानी कई सारी टेक्नोलॉजी का यूज करना सीख लें। थोड़ा कूटनीतिक बने रहें और अनुचित दबाव के लिए विनम्रता से नहीं कहना सीखें। देखो आप अगर आप टीम के रूप में काम करवा रहे हो तो वहाँ भैया और ये, ये कह के काम नहीं चलेगा, कर लीजिए। वहाँ पर आप थोड़ा कूटनीतिक बने रहें, थोड़ा दबाव आप अपने कर्मचारियों पर बना सकते हैं, ये उनके भलाई के लिए होगा। यानी बहुत ये, अ, कहे का यहाँ पर मतलब ये होता है उचित दबाव थोड़ा रखें, अनुचित नहीं, ठीक। कूटनीतिक बने रहें, नहीं कहना सीखें और दूसरों को खुश करने के लिए खुद पर बोझा ना डालें। दूसरों को खुश करने के लिए खुद बो-, अधिक काम ना ले लें। भैया आपको मान लो कि अगर किसी कंपनी में तुम कार्य कर रहे हो, तुम्हारा कलीग है, तुम्हारा बहुत अच्छा फ्रेंड है, तो तुमको ही बता दे रहा हमारा भी काम तुम ही कर देना, इस प्रकार के कार्य ना करें। इससे क्या होगा, आपका समय खराब होगा, आपका प्रदर्शन खराब हो सकता है, ठीक है। अनुचित ना लें। सहकर्मियों और कर्मचारियों के बारे में जानकारी एकत्रित, यानी आपके जो सहकर्मी हैं, जो कर्मचारी हैं, उनको जानो समझो, उनकी जानकारी लो। जो प्रतिनिधि कर्मचारियों का लक्ष्य हासिल करने की विशेषज्ञ और क्षमता के अनुसार, अ, जिम्मेदारियां, यानी सबकी जांच पड़ताल करो, किसको क्या आता है और कौन क्या जानता है, कौन कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकता है, इनके अनुसार उनके काम को डिसाइड कीजिए। कुशल बनने के लिए काम पर ध्यान देने और एकाग्रता बढ़ाने की तकनीक सीखें, यानी सभी लोग कुशलतापूर्वक उन्हें काम को करें, एकाग्रचित यानी ध्यान केंद्रित करके काम करें, इसके लिए उनको तरीके सिखाइए, ठीक है। निष्कर्षों की पहचान करें, समय बर्बाद करने से बचना सीखें। भैया निष्कर्ष पर पहुंचे, समय पर काम करें और समय बर्बाद करने से आपको बचना चाहिए। अपने व्यवहार, आचरण को आकलन करें और हमेशा सकारात्मक बने, यानी अपने आचरण, अपना व्यवहार कैसा है उसका आकलन कीजिए और हमेशा सकारात्मक पॉजिटिव माइंड के साथ हमेशा आपको कार्य करना चाहिए। जीवन और कार्य में समय की पाबंदी, अनुशासन की आदत विकसित करें, उनका अपन यानी अपने जीवन में समय पर काम करें, अपन खुद भी समय का प्रबंधन कीजिए और जीवन में जिम्मेदारी के साथ और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ सभी कामों को आपको कार्य करना चाहिए, ठीक है। अगला जो रहेगा आपका इसमें इंपॉर्टेंट रहेगा कार्यस्थल पर समय प्रबंधन, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने बोला भी था, इस पॉइंट को हम देखेंगे, ठीक है, ये इस पॉइंट को देखिए, देखिए क्या है, कार्यस्थल पर समय प्रबंधन। देखो संगठन में प्रत्येक टीम लीडर और विशेष ध्येय लक्ष्य होते हैं, यानी कोई अगर संगठन है या कोई भी कहीं पर टीम वर्क में काम होता है तो उस संगठन का या उस टीम का कोई ना कोई लक्ष्य क्या होता है, निर्धारित होता है, जिससे वह टीम के सदस्य से सहायता प्राप्त करना चाहते हैं। यानी जैसे कोई संगठन के रूप में या कोई टीम के रूप में अगर कहीं पर काम होता है तो सभी लोग एक दूसरे की क्या करते हैं, मदद करते हैं, एक दूसरे से सहायता प्राप्त करना चाहते हैं। एक व्यक्ति के मामले में परिवार के सदस्य मित्र समर्थक हो सकते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति के मामले में अगर देखोगे तो उसके जो परिवार के लोग हैं, जो उसके सदस्य हैं, नास हैं, उनको आप मान सकते हो। समय, समय निर्धारित समय सीमा के भीतर लक्ष्य प्राप्त करने के लिए लगातार प्रयासरत रहें। यदि आप अगर कोई काम कर रहे हो, आपने कोई लक्ष्य निर्धारित कर, कर रखा है तो आपको लगातार उसमें काम को करते रहना पड़ेगा, तभी आप सही समय पर अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर पाएंगे। यह उल्लेखनीय है कि आजीविका के प्रति जागरूक कर्मचारियों के लिए आवश्यक ही वह लक्ष्यों को प्राप्त करने में कुशलता का योगदान दे। यानी अगर आप आजीविका को बेहतर ढंग से, तनाव कम लेना चाहते हैं, सही समय पर आपको काम करना पड़ेगा और आपको सभी काम कुशलतापूर्वक करने पड़ेंगे और कार्यस्थल पर अपनी पहचान बनानी पड़ेगी। आपकी नौकरी बची रहे, आपका हमेशा इंक्रीमेंट होता रहे, आपकी नौकरी बची रहे, आपकी दिनचर्या चलती रहे, आपका घर परिवार अच्छे से चले, इसके लिए आपको समय प्रबंधन और समय समय पर अपने आकलन का जांच करें और बेहतर ढंग से आपको उस कंपनी के लिए, उस टीम के लिए रूप में या उस संस्थान के रूप में अपना, अपनी पहचान बनाना पड़ेगा। अतः संगठन के एक कर्मचारी को प्रभावी समय प्रबंधन के निम्नलिखित योगदान दें। यानी किसी संगठन में अगर आप एक प्रभावी, अ, अ, बनना चाहते हैं और संगठन के लिए बेहतर काम करना चाहते हैं तो आपको निम्नलिखित योगदान देना चाहिए। इन चीज़ों को आपको करना जरूरी होगा। समय के मूल्य और लक्ष्यों को की प्रकृति, यानी समय को समझना पड़ेगा और समय पर आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप कार्यस्थल पर काम करते हैं, कहीं वर्क प्लेस पर काम करते हैं, किसी नौकरी में करते हैं, तो आपको समय के महत्व को समझना पड़ेगा और समय पर आपको सारे काम करने पड़ेंगे। यदि आवंटित समय अवधि के दौरान लक्ष्य अवास्तविक और अपर्याप्त तो कर्मचारी तुरंत टीम लीडर के साथ चर्चा। अगर आपको कोई काम दिया गया उस समय पर काम नहीं हो रहा है तो तुरंत आपको अपने सीनियर से बात करनी चाहिए, जो आपका टीम का लीडर है, अपने मैनेजर से, प्रबंधक से तुरंत बात कीजिए कि आपने फला मुझे काम दिया था, वह काम समय पर नहीं हो पा रहा है, उसमें निम्नलिखित रुकावटें आ रही हैं, उन समस्याओं के समाधान के लिए आप अपने जो आपका सीनियर उससे बात करनी चाहिए। प्रत्येक संगठन को निष्ठावान कर्मचारियों की आवश्यकता होती है जो वरिष्ठों की अनुपस्थिति में भी अपने सहकर्मियों के इर्द गिर्द घूमने और गपशप करने के लिए उनका मनोविज्ञान की बजाय उनका ध्यान केंद्रित करने में समर्पण अवस्था का निष्ठा के साथ काम करते हैं। देखो, प्रत्येक संगठन में क्या होता है, निष्ठावान कर्मचारी होते हैं। सभी संगठन में अच्छे अच्छे कर्मचारी होते हैं, लेकिन कहीं कहीं पर आपको कुछ कर्मचारी क्या होगा, आपके साथ खाली समय बर्बाद करेंगे, आपका, आपको निराशा देंगे, आपका हतोत्साह करेंगे, यानी आपके जो मनोबल है उसका गिराने का प्रयास करेंगे। इन लोगों से आपको बचना चाहिए, ठीक है। जो व्यक्ति आपका समय बर्बाद करता है और आपको उत्साहित नहीं करता है, आपको डी ये करता है कि आप मोटिवेट नहीं करता है, डी मोटिवेट करता है, उन लोगों से क्या करना पड़ेगा, आपको बच के रहना चाहिए। समय सीमा, सम, निर्धारित समय सीमा के भीतर लक्ष्यों को पूरा करने के लिए समय की पाबंदी और अनुशासन की। देखो भैया, आपके समय सीमा पर आपको पाबंद बनाना पड़ेगा। समय पर काम करने के लिए जो आपको काम दिया गया हो, काम समय पर हो, इसके लिए आपके लिए समय का पाबंद बनना पड़ेगा और सभी कार्य को अनुशासित होकर के आपको करना पड़ेगा। इसकी आदत आपको डेली डालनी पड़ेगी, तभी आप सही समय पर सभी कार्यों को कर पाएंगे। एक कर्मचारी को अपनी क्षमताओं और प्राथमिकता के बारे में स्पष्टता, एक कर्मचारी के रूप में आपकी क्षमता क्या है और आप किस काम को कितने समय में कर सकते हैं, यह आपको पता होना चाहिए। यदि किसी कर्मचारी पर अधिक बोझा पड़ता है तो उसे सहकर्मी के साथ चर्चा, यानी अगर आपको अधिक काम दिया जा रहा है तो आप अपने सहकर्मी के साथ जरूर बात करनी चाहिए, काम साझा करना चाहिए। क्योंकि हर कोई सुपरमैन या सुपर वुमेन और सुपरमैन नहीं होता, इसलिए सबको अपने दम पर ही ना कर सके। देखो, आपको जो कार्य दिया जा रहा है वो उचित होना चाहिए। आपको अपने लोग, अपने मैनेजर से बात करो कि हर, देखो भैया, हर कोई सुपरमैन नहीं है कि तुम दस लोगों का काम एक साथ कर लोगे, ऐसा नहीं कर सकते हो। तो आपको अगर अतिरिक्त काम मिल रहा है तो अपने सीनियर से बात करो, सहकर्मियों से बात करो और अपने काम तुम जितना कर सकते हो उतना ही काम आपको लेना चाहिए। स्व व्यवस्था सफलता की कुंजी है, यानी खुद अगर आप व्यवस्था करें सफलता की कुंजी है। इसलिए महत्वपूर्ण फाइलें, दस्तावेजों, विजिटिंग कार्ड आज की व्यवस्था करें और उन्हें निर्धारित करना चाहिए। यानी आपको सभी कार्यों को करने के लिए, ठीक है, आपको सभी कार्यों को सही समय पर करने के लिए आपको क्या करनी चाहिए, उसके लिखा पढ़ी करनी चाहिए, फाइलें बनानी चाहिए, तमाम तरीके जो जो ज़रूरी दस्तावेज होते हैं, जो आवश्यक डॉक्यूमेंट होते हैं, उनको आपको बनाना चाहिए और उन पर भी ध्यान केंद्रित करना चाहिए। काम पर ध्यान भटकाने से बचें, फ़ोन पर लंबी बातें, संदेश, व्हाट्सएप और इस प्रकार के चीज़ों को नज़रअंदाज करें, ठीक है। यानी आप जब काम कर रहे हैं किसी संगठन के लिए तो वहाँ पर फ़ोन पर लंबी लंबी बातें करना, सोशल मीडिया पर बिजी रहना, इस प्रकार की चीज़ों को ना करें और अपना काम अच्छे ढंग से करें और अपना ध्यान इधर उधर ना भटकाएं, इधर उधर की चीज़ों में समय बर्बाद ना करें। लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए ठीक से योजना बनाएं और कार्य सूचें, यानी लक्ष्य समय पर प्राप्त हो इसके लिए आपको काम कैसे करेगा इसकी योजना बनाओ और उसकी सूची तैयार करनी चाहिए। अब एक रणनीति के अनुसार आपके कार्य को अनुसार आपको काम करना चाहिए और जो प्राथमिक पहला जरूरी है उसको पहले करें, जो बाद में है उसको बाद में हमें करना चाहिए। इस प्रकार क्या करना चाहिए आपको लक्ष्य निर्धारित करके, ठीक है, क्या करना आपको जब संगठन के रूप में अगर आप काम करते हैं, कहीं पर कंपनी में किसी संगठन में काम करते हैं तो आपको इन सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप इन सारी बातों का ध्यान रखते हैं तो सही समय पर आप किसी भी काम को कर पाएंगे, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा और आप उस संगठन के लिए बेहतर काम करेंगे और आपकी नौकरी भी अच्छी रहेगी और आप में तनाव भी, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आप हमेशा खुशहाल रहेंगे और आपकी ज़िंदगी हमेशा बेहतर और अच्छे ढंग से चलेगी, ठीक है। ये इतना रहेगा आज के लिए। देखो यूनिट नंबर जो सेकंड है उसका एक पहले भी वीडियो मैंने बना दिया है, आप उसको भी जा कर के देख लेना। चैप्टर नंबर टू जो है ये पूरा आज यहीं पर ही समाप्त होता है और इसकी जो नेक्स्ट यूनिट रहेगी हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में चर्चा करेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका थैंक यू. चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरह की बहुत सारी मज़ेदार वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।